हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome back my channel TargetTeacherJob. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। दोस्तों, आज हम b.ed द्वितीय वर्ष के फर्स्ट पेपर के विषय में देखेंगे, जिसका नाम है आपका शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियाँ। ये आपका कंपलसरी पेपर में आता है। चलिए इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। शिक्षण की, शिक्षण का अर्थ और परिभाषा देते हुए इसकी प्रकृति की विवेचना कीजिए। ये डीडीयू यूनिवर्सिटी में 2019 में पूछा हुआ प्रश्न है। शिक्षण का अर्थ एवं परिभाषा। शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है। अधिगम की अपेक्षा शिक्षण का प्रत्यय जटिल होता है, क्योंकि सामाजिक दर्शन, शासन का स्वरूप, सामाजिक मान्यताएं आदि शिक्षण के स्वरूप को प्रभावित करती हैं। शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है। शिक्षण शब्द संस्कृत भाषा के शिक्ष धातु से बना है, जिसका अर्थ सीखना या सीख देना होता है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि शिक्षा में शिक्षण का विशेष महत्व है। शिक्षण एक ऐसी क्रियात्मक, यानी कि शिक्षण में कौन-कौन लोग रहते हैं, शिक्षक, छात्र और विषय वस्तु, ये तीनों ही शिक्षण कार्य को संपादित करते हैं। क्रिया प्रणाली है, मतलब शिक्षण एक ऐसी क्रियात्मक क्रिया प्रणाली है जिसके अंतर्गत ये तीनों आते हैं, जिसकी व्यवस्था एवं परिचालन विषय वस्तु के संदर्भ में अधिगम को अभिप्रेरित करने के लिए निर्दिष्ट है। शिक्षण प्रक्रिया में छात्रों के ज्ञान में वृद्धि होती है और उनके व्यवहार में परिवर्तन आता है। चूँकि शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है, इसलिए शिक्षण की कोई एक सर्वमान्य तथा व्यापक परिभाषा नहीं दी जा सकती। मतलब शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया के अंतर्गत आता है तो इसकी कोई एक परिभाषा नहीं हो सकती है। सामाजिक तथ्य शिक्षण को प्रभावित करते हैं, इसलिए शिक्षण की सार्वभौमिक परिभाषा देना कठिन है, क्योंकि इस पर प्रत्येक देश की शासन प्रणाली या सामाजिक परिस्थितियों, मूल्यों आदि का प्रभाव पड़ता ही पड़ता है। एक तंत्र शासन में शिक्षण का अर्थ। एक तंत्रीय शासन में नौकरशाही की इच्छा प्रमुख होती है। इस प्रकार के शासन में शिक्षण प्रक्रिया के अंतर्गत शिक्षक का स्थान मुख्यतः छात्र का स्थान गौण हो जाता है। इसमें छात्र शिक्षक को आदर्श मानते हैं और शिक्षक छात्रों को अपने व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं। मतलब यहाँ पे जो एक तंत्र शासन होता है वहाँ पर शिक्षक के व्यक्तित्व से जो छात्र होते हैं वो प्रभावित होते हैं। छात्रों की सभी क्रियाओं को शिक्षक दिशा प्रदान करता है कि वह क्या सोचे, क्या करे और कैसे करे। यहाँ पे जो छात्र है वो पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं है, शिक्षक के अकॉर्डिंग ही वो अपने सभी क्रियाकलापों को करता है। शिक्षण के समय शिक्षक अधिक क्रियाशील रहता है और छात्र श्रोता का कार्य करता है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो एक तंत्र शासन में शिक्षक अपने को आदर्शवादी मानते हुए छात्रों पर अपना रौब और दाब रखता है और उन पर अपने आदर्शों तथा विचारों को बलपूर्वक ठूसता रहता है, मतलब अपने विचारों को थोपता है। शिक्षक की प्रत्येक बात को बिना शर्त, बिना किसी तर्क के छात्र को स्वीकार करना पड़ता है। शिक्षक की प्रत्येक बात को बिना शर्त, बिना किसी तर्क के छात्र को स्वीकार करना ही पड़ता है। मतलब शिक्षक की हर बात को छात्र को मानना आवश्यक हो जाता है। इस प्रकार के शासन की शिक्षा व्यवस्था परंपरागत सिद्धांत कार्य केंद्रित का अनुसरण करती है। इसकी धारणा यह है कि शासन का ढांचा शिक्षण की क्रियाओं में उसके स्वरूप को प्रभावित करती है। चलिए, एक तंत्रात्मक शिक्षण का अर्थ हमने समझा, जिसमें जो शिक्षण होगा वो छात्र केंद्रित ना होकर के शिक्षक केंद्रित होगा। मतलब जो भी कार्य होगा वो शिक्षक की मर्जी से होगा, जो भी बच्चा अपनी मर्जी से या अपने ढंग से कोई भी कार्य नहीं कर सकता। यहाँ पे देखते हैं लोकतंत्रात्मक शासन में शिक्षण का अर्थ। लोकतंत्रात्मक शासन प्रणाली मानवीय संबंधों पर आधारित होती है। इसमें सामान्य जनता की इच्छा ही सर्वोपरि मानी जाती है। लोकतंत्र में शिक्षण को अंतर प्रक्रिया माना जाता है। इसमें शिक्षक तथा शिक्षार्थी के मध्य शाब्दिक तथा अशाब्दिक अंतःक्रिया होती है। इस शिक्षण में शिक्षक और छात्र दोनों को ही क्रियाशील रहना पड़ता है। इसमें शिक्षक और छात्र दोनों ही एक दूसरे के व्यक्तित्व को प्रभावित करने का कार्य करते हैं। बालक को शिक्षक के पाठ्य वस्तु के संबंध में तर्क वितर्क करने, वार्तालाप करने और अशाब्दिक अंतःक्रिया करने की छूट होती है। मतलब जहाँ पे बच्चों को जो भी समझ में ना आया है या कुछ बालक जो बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट होते हैं वो हर चीज़ें खुद से करने में ज़्यादा बिलीव करते हैं, तो वहाँ पे इन सब चीज़ों के लिए छूट होती है। एन एल गेज ने शिक्षक और छात्र के पारस्परिक संबंध के, के प्रभाव को शिक्षा में विशेष महत्व दिया है। उनका कहना है कि शिक्षक एवं छात्र दोनों ही एक दूसरे के व्यवहार क्षमताओं को विकसित करते हैं। लोकतंत्रात्मक शासन में स्वतंत्र अनुशासन पर अधिक बल दिया जाता है, जिसमें शिक्षक का स्थान पथ प्रदर्शक अथवा निर्देशक के रूप में माना जाता है। यह व्यवस्था मानवीय संबंध अथवा संबंध केंद्रित सिद्धांत पर आधारित होती है।
यहाँ पर शिक्षक को एक पथ प्रदर्शक के रूप में देखा जा रहा है। यहाँ पर शिक्षक अपने कार्य व्यवहार से छात्रों पर दबाव नहीं बनाएगा, बल प्रयोग नहीं करेगा, लेकिन इसके हम लोग एकात्मक जो एकात्मक शासन में शिक्षण का जो अर्थ हमने देखा उसमें शिक्षक सर्वोपरि था, लेकिन यहाँ पर छात्र और शिक्षक दोनों का ही बराबर का संबंध है। यह व्यवस्था मानवीय संबंध अथवा संबंध केंद्रित सिद्धांत पर आधारित होती है। इस सिद्धांत की धारणा है कि व्यवस्था के सदस्यगण अपनी अपनी अभिवृत्तियों, अभिरुचियों तथा मूल्यों के ले को लेकर आते हैं। अपनी अपनी अभिवृत्तियों और अपनी अपनी रुचियों, मूल्यों को लेकर आते हैं, इसलिए शासन उनके व्यवहारों को प्रेरित तथा प्रोत्साहित करता है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि लोकतंत्र में स्वतंत्रता, समानता तथा अभिव्यक्ति प्रदर्शनों के मूल्यों का पूर्व पूर्ण सम्मान लोकतंत्रीय शिक्षण में किया जाता है। इसमें स्वतंत्रता एवं समानता के मौलिक सिद्धांत प्रत्यक्ष रूप से शिक्षण को प्रभावित करते हैं। लेकिन एकात्मक शिक्षण में क्या होता है, वहाँ पे केवल शिक्षक का ही जो भी व्यवहार, जो भी व्यक्तित्व रहेगा वो प्रभाव वो छात्र को प्रभावित करेगा। लेकिन यहाँ पर दोनों ही एक दूसरे के व्यक्तित्व को प्रभावित कर रहे हैं, दोनों को ही यहाँ पे देखेंगे आपको स्वतंत्रता और समानता अभिव्यक्ति और प्रदर्शनों के मूल्यों को पूर्ण सम्मान लोकतंत्रीय शिक्षण में किया जाता है। हस्तक्षेप रहित शासन में शिक्षण का अर्थ, मतलब हस्त हस्तक्षेप रहित शासन में शिक्षण का अर्थ है। यह शिक्षण पद्धति आधुनिक धारणाओं पर आधारित है, जिसमें छात्र किसी दबाव या बाधा से मुक्त होकर सीखता है। इसमें शिक्षक की अपेक्षा छात्र अधिक क्रियाशील रहता है। शिक्षक छात्र के लिए कुछ ऐसी परिस्थितियाँ प्रस्तुत करता है जो अपूर्ण होती हैं, उनमें कुछ बाधाएँ होती हैं, छात्र उनको पूरा करके उन बाधाओं को दूर करने का प्रयास करता है। यहाँ पे शिक्षक एक पथ प्रदर्शक के रूप में तो होता ही है, साथ में शिक्षक एक हिंट बस देता है जिस जिससे जो छात्र उस हिंट को बस देखते ही वो अपने आगे के क्रियाकलाप को खुद से ही करना सीख जाते हैं। शिक्षक छात्र को मुक्त एवं भयरहित वातावरण में सीखने का प्रयास कराता है। शिक्षक छात्र की रचनात्मक प्रवृत्ति को बढ़ावा देता है। छात्र अपने चिंतन व सोच सोच व क्षमता के अनुसार सीखता है। यहाँ पर शिक्षक बच्चे की या छात्र की रचनात्मकता यानी कि जो भी वो खुद से करता है उसके लिए वो उसको प्रोत्साहित करता है। इस संदर्भ में जॉन ब्रूकर ब्रूबेकर की परिभाषा अधिक उपयुक्त मानी जा सकती है। चलिए देख लेते हैं जॉन ब्रूबेकर के अनुसार शिक्षण में ऐसी परिस्थितियों की व्यवस्था की जाती है जिसमें कुछ रिक्त स्थान छोड़ दिए जाते हैं तथा कठिनाइयाँ उत्पन्न हो जाती हैं। छात्र उन कठिनाइयों पर विजय पाने का प्रयास करता है तथा रिक्त स्थानों की पूर्ति करने का प्रयास करता है।
यहाँ पे आप एक चीज़ और देखेंगे कि जैसे शिक्षक क्या करते हैं, जैसे हम आपके इंग्लिश पोर्शन में आप देखेंगे या हिंदी पोर्शन में आपको हिंट के थ्रू एक स्टोरी रहती है, स्टोरी को आपको अनसीन पैसेज जिसे आप कहते हैं, अपठित गद्यांश वगैरह, इस तरह के टॉपिक जो रहते हैं उसमें शिक्षक आपको थोड़ा सा बस बताता है, उसके बाद आपको खुद कंप्लीट करना, मतलब छात्र को खुद कंप्लीट करना होता है। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं शिक्षण में। छात्र की इस प्रकार की क्रिया क्रियाएं सीखने में सहायक होती हैं, मतलब इस तरह से जब छात्र खुद से सारी क्रियाएं करता है, थोड़ा सा हिंट मिलने के बाद, तो वो चीज़ों को ज़्यादा सीखता है। जब आ, एक शिक्षक सब सब कुछ करके सारी चीज़ें पढ़ा लिखा के बच्चों के सामने परोसता है तो वो उसको निगल तो जाते हैं, लेकिन वो उसको अच्छे से सीख नहीं पाते हैं। लेकिन यहाँ पर जब एक छात्र खुद से हर चीज़ें सीखता है तो वो उसको अच्छे से सीख लेता है। इस तरह से देखेंगे हम छात्रों के सीखने से संबंधित शिक्षण की क्रियाएं भिन्न भिन्न परिस्थितियों में भिन्न भिन्न हो सकती हैं और हर बच्चे की अलग अलग कैपेसिटी होती है, अलग अलग कैपेसिटी में वो अपने कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ही वो सीखता है। लेकिन शिक्षण की सभी क्रियाओं का उद्देश्य छात्रों को क्या होता है, सीख सिखाना ही होता है। अब देखते हैं हम शिक्षण की परिभाषा। बहुत इसमें कई विद्वानों के अनुसार परिभाषाएं दी गई हैं। ब्रूबेकर के अनुसार शिक्षण उन स्थितियों की व्यवस्था एवं निर्माण है जिसमें कुछ अंतराल और बाधाएं हैं जिनका किसी व्यक्ति को सामना करना पड़ता है, उसके करने से वह कुछ सीख सीखेगा। शिक्षण क्या है, एक निश्चित अंतराल पे, एक निश्चित अंतराल पे कुछ आपको टारगेट दिए जाते हैं और उस टारगेट को आपको कंप्लीट करना होता है। उस टारगेट में अगर आप कंप्लीट कर लिए हैं तो समझिए सीख जाते हैं। क्लार्क के अनुसार शिक्षण वह प्रक्रिया जिसके प्रारूप तथा संचालन की व्यवस्था इसलिए की जाती है जिससे छात्रों के व्यवहारों में परिवर्तन लाया जा सके। मतलब शिक्षण इसलिए किया जाता है जिससे छात्रों को के व्यवहारों में परिवर्तन लाया जा सके और उस परिवर्तन से वो कुछ सीखें। एन एल गेज के अनुसार शिक्षण एक प्रकार का पारस्परिक प्रभाव है जिसका उद्देश्य दूसरे व्यक्ति के व्यवहारों में वांछित परिवर्तन लाना होता है। एडमंड एडिमा एडी एमिडॉन के अनुसार, एडमंड एमिडॉन के अनुसार क्या है, शिक्षण एक अंतः प्रक्रिया है जिसमें मुख्यतः कक्षा वार्ता होती है जो शिक्षक व छात्रों के मध्य कुछ परिभाषित की जा सकने वाली क्रियाओं के माध्यम से घटित होती हैं।
यहाँ पे क्या करा, शिक्षण एक अंत प्रक्रिया होती है जिसमें कुछ जिसमें मुख्यतः क्या होता है, कक्षा वार्ता होती है। कक्षा में शिक्षक और छात्रों के बीच वार्ता होती है और उसमें छात्रों के मध्य कुछ परिभाषित की जाने वाली क्रियाएँ होती हैं। मतलब उस क्रियाओं के माध्यम से ही कुछ घटनाएँ जो भी घटित होती हैं उससे वो सीखता है, छात्र सीखता है। रायबर्न के अनुसार शिक्षक एक संबंध, शिक्षण एक संबंध है जो छात्र को उसके विकास में सहायता देता है। रायसंस के अनुसार क्या है, रायंस के अनुसार दूसरों के सीखने के लिए दिशा निर्देश देने तथा अन्य प्रकार से उन्हें प्रदर्शित करने की प्रक्रिया को शिक्षण कहा जाता है। दूसरों को सीखने के लिए और दिशा निर्देश देने के लिए अन्य प्रकार से उन्हें प्रदर्शित करना क्या होता है, शिक्षण होता है। The world book of encyclopedia के अनुसार शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक व्यक्ति दूसरे को ज्ञान, कौशल, अभिरुचियों को सीखने या प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है। मतलब शिक्षण क्या करता है, किसी भी व्यक्ति को ज्ञान सीखने में उसको कौशल प्रदान करता है, अभिरुचि प्रदान करता है, जिससे वो उस चीज़ को जल्दी सीख पाता है। शिक्षण की प्रकृति, शिक्षण की अर्थ, शिक्षण का अर्थ और प्रकृति ही इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है। अब तक तो हम लोग क्या देखे हैं, इसके अर्थ और परिभाषा देखे हैं। अर्थ में हमने एक आपने देखा था लोकतंत्रात्मक तरीके से इसका क्या अर्थ होगा, एकात्मक ढंग से इसका क्या अर्थ होगा, और इसमें परिभाषा भी हमने कई विद्वानों के अनुसार देखी है। अब हम देखते हैं शिक्षण की प्रकृति क्या होती है। मानव सभ्यता के विकास से के साथ ही शिक्षण ने एक व्यवसाय के रूप में जन्म लिया। जैसे मानव अपना विकास करता गया वैसे वैसे शिक्षण की प्रक्रिया भी क्या होती गई, जटिल होती गई, जिसके परिणाम स्वरूप धीरे धीरे शिक्षण के स्वरूप में भी परिवर्तन होता गया। मैक डोनाल्ड ने शिक्षण के स्वरूप को स्पष्ट करने के लिए प्रणाली उपागम उपागम का प्रयोग किया। उन्होंने समस्त प्रक्रिया को चार भागों, पाठ्यक्रम, अनुदेशन, शिक्षण तथा अधिगम में विभाजित किया। इसी तरह से ग्रीन ने शिक्षण की प्रकृति को स्पष्ट करने के लिए टीचिंग टोपोलॉजी का निर्माण कर शिक्षण के चार विशिष्ट स्तर, अनुकूलन, प्रशिक्षण, अनुदेशन और मातारोपण बताए। विभिन्न शिक्षा शास्त्रियों तथा मनोवैज्ञानिकों के विचारों के आधार पर शिक्षण की निम्नलिखित प्रकृति बताई जा सकती है। मतलब शिक्षण की क्या क्या प्रकृति होती है वो हम देखेंगे। शिक्षण एक सउद्देश्य प्रक्रिया है। शिक्षण क्या है, एक सउद्देश्य प्रक्रिया है, मतलब इसका एक उद्देश्य है। शिक्षण की क्रियाएं किसी किन्हीं विशिष्ट उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए की जाती हैं। मतलब शिक्षण शिक्षण क्यों किया जाता है? शिक्षण किसी भी टॉपिक को समझाने के लिए तो शिक्षण किया जाता है। किसी भी पर्टिकुलर पर्टिकुलर लेसन को बताने के लिए तो आप शिक्षण करते हैं या पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए ही तो आप शिक्षण करते हैं। शिक्षण एक सामाजिक तथा व्यावसायिक प्रक्रिया है। सबसे पहले हमने देखा था कि शिक्षण एक सउद्देश्य प्रक्रिया है, लेकिन यहाँ पे क्या दिखा रहा है, शिक्षण एक सामाजिक और व्यावसायिक प्रक्रिया, मतलब शिक्षा शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है जो कि हम समाज में शिक्षा के शिक्षा को लाते हैं और शिक्षा एक व्यवसाय के रूप में भी लोग अपना रहे हैं। ये तो प्राचीन काल से ही चली आ रही है। शिक्षण की प्रक्रिया शिक्षण तथा छात्र समूह में ही संपादित की जाती है। शिक्षा के माध्यम से ही जीविकोपार्जन संबंधी उद्देश्य को पूरा कर पाते हैं। अतः कहा जा सकता है कि शिक्षण एक व्यावसायिक प्रक्रिया, इसलिए शिक्षक एवं छात्र दोनों के लिए नितांत आवश्यक है। मतलब शिक्षा के लिए अगर शिक्षा देनी है तो शिक्षक का भी होना जरूरी है और छात्र का भी होना जरूरी है। शिक्षण कार्य तभी संपादित होगा जब छात्र और शिक्षक दोनों मौजूद होंगे। अब तीसरा देखते हैं हम, शिक्षक एक विकासात्मक प्रक्रिया, शिक्षण एक विकासात्मक प्रक्रिया है, मतलब शिक्षण का धीरे धीरे विकास हो रहा है। शिक्षण प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य बालकों का विकास करना होता है। शिक्षण कार्य क्यों किया जाता है? जिससे छात्रों का विकास हो सके। शिक्षण के माध्यम से ही बालकों के विकास में अपेक्षित परिवर्तन लाया जा सकता है। शिक्षण के द्वारा बालकों का ज्ञानात्मक और भावात्मक, क्रियात्मक, प्रयोगात्मक विकास होता है। ऐसे ऐसे कंडीशन शिक्षक के द्वारा बच्चों के सामने रखे जाते हैं जिससे बच्चों का ज्ञानात्मक विकास भी होता है, भावात्मक विकास भी होता है और प्रयोगात्मक विकास भी होता है और क्रियात्मक विकास भी होता है। शिक्षक एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है। शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है। शिक्षण में क्या क्या होता है? एक शिक्षक होता है, एक छात्र होता है और एक पाठ्यक्रम होता है। देख लेते हैं इसमें क्या क्या दे रहा है। शिक्षण, अधिकांश शिक्षा शास्त्रियों ने शिक्षण को त्रिध्रुवीय प्रक्रिया माना है। ब्लूम ने शिक्षण के तीन पक्षों को स्वीकार किया, शिक्षण उद्देश्य, सीखने का अनुभव और व्यवहार परिवर्तन। इन्हीं तीन पक्षों से शिक्षण उद्देश्य मतलब शिक्षण का उद्देश्य क्या होना चाहिए, सीखने का अनुभव क्या होना चाहिए और व्यवहार में परिवर्तन क्या होना चाहिए, कितना होना चाहिए, ये सारे शिक्षण के तीन तीन ध्रुवीय प्रक्रिया हैं। इन्हीं तीन पक्षों से शिक्षक शिक्षण को प्रभावशाली बनाते हुए छात्र के ज्ञान का विकास कर सकता है। अब पांचवा पॉइंट देखते हैं, शिक्षण कला और विज्ञान दोनों है। मतलब शिक्षण एक कला भी है और विज्ञान भी है। जहाँ पे आपको किसी भी चीज़ को प्रूव करने की ज़रूरत पड़ती है शिक्षण में ही, जहाँ पे आपको किसी भी चीज़ को प्रूव करने की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे वो विज्ञान बन जाता है, और जहाँ पे आपको किसी भी चीज़ को समझाने की ज़रूरत होती है, किसी भी चीज़ को बोर्ड पे बनाने की ज़रूरत होती है, वहाँ पे वो एक कला के रूप में दिखाई देती है। आगे देखते हैं हम लोग, शिक्षण कला और विज्ञान दोनों हैं। शिक्षण कला के रूप में भावनाओं, अभिवृत्तियों, मूल्यों, अनु, अनुभूतियों का उपयोग होता है। इनका उपयोग शिक्षण की परिस्थितियों एवं प्रस्तुतिकरण में अनायास ही किया जाता है। इसी प्रकार शिक्षण की क्रियाओं तथा शिक्षण शिक्षक व्यवहार का विश्लेषण वस्तुनिष्ठ रूप से करने के लिए निरीक्षण प्रविधियों का विकास किया जा चुका है। शिक्षण प्रतिमान भी विकसित हो चुके हैं। यह शिक्षण में विज्ञान की ही देन है। मतलब शिक्षण प्रतिमान जो बनाए गए हैं वो शिक्षण में किसकी देन है? विज्ञान की देन है। एक प्रतिमान होता है जिसमें शिक्षण के जो अपने प्रतिमान है, इसके थ्रू ये सब कहाँ से बने? ये सब विज्ञान की ही देन है। इस, इसलिए हम कह सकते हैं कि शिक्षण कला और विज्ञान दोनों है। पॉइंट नंबर सिक्स देखते हैं। शिक्षण एक औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक प्रक्रिया है। शिक्षण प्रक्रिया औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक प्रक्रिया, क्योंकि इसमें शिक्षा निश्चित उद्देश्य और आदर्शों के संगठित होती है तथा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया। अनौपचारिक, औपचारिक तो है जब शिक्षण प्रक्रिया औपचारिक तब होती है जब उसको आप उस सीखी हुई चीज़ों को आप अपने एग्जाम में लिखते हैं, लेकिन वही सीखी हुई चीज़ें जब आपके जीवन के किसी भी मोड़ पे काम आती हैं तो वो एक अनौपचारिक हो जाती हैं। क्योंकि इसमें शिक्षा निश्चित उद्देश्यों और आदर्शों के संगठित होती है तथा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। इसी तरह से हम देखेंगे शिक्षण जो आप देखते हैं, शिक्षण एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। मतलब हर दिन हम कुछ न कुछ नया सीखते हैं। आज हम छात्र हैं तब भी सीखेंगे, कल जब हम एक शिक्षक बन जाएंगे तब भी सीखेंगे ही। मतलब जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक आप अप, अपने सामने वाले को कुछ सिखा नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपको जीवन पर्यंत सीखना ही पड़ेगा। यह विद्यालय के अंदर और बाहर दोनों जगहों पे संचालित होती है। शिक्षण केवल आपके घर के अंदर ही संचालित नहीं, स्कूल में ही संचालित नहीं होती, घर में भी संचालित होती। क्यों? हर जगह आपको अगर अपने जीवन में हर चीज़ें व्यवस्थित रखनी है तो आपको एक अनुशासन में रहना है, आपको एक डिसिप्लिन में रहना है, आपको एक पंक्चुअल बनना, हर चीज़ें वो आपके शिक्षण के अंतर्गत ही आएंगी। क्योंकि एक अच्छा शिक्षक तभी होगा, एक अच्छा छात्र तभी होगा जब वो अपने जीवन में अनुशासन और सीखने की सभी महत्वपूर्ण चीज़ों को अपने जीवन में लाएगा। नंबर सेवन पॉइंट क्या है? शिक्षण एक उपचारात्मक प्रक्रिया है। शिक्षण एक उपचारात्मक प्रक्रिया है। इससे शिक्षक अपने छात्रों की कमियों का पता लगाकर उसका उपचार और सुधार करता है, अर्थात अर्थात शिक्षक छात्रों के पिछड़ेपन का पता लगाकर अपने शिक्षण के माध्यम से उसका उपचार करता है। दोस्तों, इस विषय में मैं यही कहना चाहूँगी कि जो एक जो एक बेहतर शिक्षक होता है, वो अपने छात्र के लेवल तक जा करके उसको सिखाता है। मतलब आपके एक क्लास में हायर बुद्धि के भी स्टूडेंट रहेंगे और लोअर बुद्धि के भी स्टूडेंट रहेंगे। मतलब उन कुछ जो स्टूडेंट रहेंगे वो पिछड़े बालक होंगे, कुछ स्टूडेंट जो होंगे वो प्रतिभाशाली बालक होंगे। तो आपको हर बच्चे को उसके लेवल के हिसाब से ही पढ़ाना पड़ेगा। जो बच्चा जिस लेवल का रहेगा उसी लेवल में उसको समझाना पड़ेगा। अगर बच्चे को शुरू से नहीं आ रहा तो आपको शुरू से बताना, अगर बच्चे को बीच में कहीं हेजिटेट हो रहा है तो बीच से आपको बताना पड़ेगा। तो इस तरह से एक शिक्षक का ये दायित्व तो होता है, ये कर्तव्य होता है कि वो अपने बच्चे को, वो अपने छात्र को सही दिशा निर्देश भी प्रोवाइड कराए और साथ में सही शिक्षण कार्य भी प्रोवाइड कराए। नंबर एट हम देखते हैं, शिक्षण एक अंत प्रक्रिया है। शिक्षण की अंत प्रक्रिया में शिक्षक द्वारा कक्षा के अंदर किया, किए जाने वाली समस्त क्रियाएँ आती हैं। शिक्षण एक अंत प्रक्रिया है, इसका ये मतलब हुआ कि जो शिक्षण शिक्षण कार्य होता है शिक्षक के द्वारा, उसमें समस्त वो क्रियाएँ आती हैं जो कक्षा कक्ष में होती हैं। इसमें शिक्षक तथा छात्रों के मध्य विशेष कार्य के लिए संचालित होते हैं, जैसे उपलब्धि तथा निष्पत्ति कार्य, पृष्ठ पोषण, पुनर्बलन, शिक्षण युक्तियों का विस्तार। दोस्तों, एक शिक्षक के लिए बच्चे की उपलब्धि क्या है, उसके निष्पत्ति कार्य क्या हैं, या उसका पृष्ठ पोषण यानी कि उसको कितना प्रोत्साहित करना है और उसको कितना पुनर्बलन देना है, मतलब उसको कितना ज़्यादा आगे बढ़ाना है, उसको कितना फीडबैक की ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें एक शिक्षक, एक जो अच्छा शिक्षक रहेगा वो इस शिक्षण की सारी युक्तियाँ यूज करके उसको आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा। नंबर नाइन हम देखते हैं, शिक्षण का मापन किया जाता है। शिक्षण का मापन शिक्षक के व्यवहार के रूप में किया जाता है। शिक्षक के व्यवहारों का मापन और व्यवहारों के स्वरूप का विश्लेषण निरीक्षण विधियों के द्वारा किया जाता है। दोस्तों, जब आप अपने स्कूल में माइक्रो टीचिंग या टीचिंग करेंगे तो आपके लिए एक ऑब्जर्वर होगा जो आपके, आपको ऑब्जर्व करेगा और उस ऑब्जर्वेशन को आपके जो एचओडी होंगे वो ऑब्जर्व, वो सब देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग आपकी जो भी कमियाँ बता रहेंगी वो आपको बताई जाएँगी, जिससे आप उसमें इम्प्रूवमेंट लाओ।
तो इस तरह से शिक्षण का क्या हो गया, मापन हो गया। आपकी जो जो कमियां रहेंगी वो आपको इम्प्रूवमेंट के लिए बताई जाएंगी। आपको उस निश्चित समय में अपने अपने आप में वो सारे इम्प्रूवमेंट लाने होंगे जो एक अच्छे शिक्षक की क्वालिटी होती है। नंबर टेन देखते हैं, शिक्षण एक तार्किक क्रिया है। शिक्षण तर्कों पर आधारित होती है क्योंकि शिक्षण का नियोजन शिक्षक की तर्क शक्ति पर ही आधारित होता है। शिक्षक पाठ्य वस्तु का संश्लेषण और विश्लेषण अपनी तर्क शक्ति के द्वारा ही करता है। किसी भी टॉपिक को समझाने के लिए आप किस वे में किस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, किस तर्क, किस किस चीज़ का आप तर्क देते हैं अपने छात्र को उस टॉपिक को अच्छे ढंग से समझने के लिए, ये सारे क्या होते हैं, तार्किक क्रियाएं होती हैं जिसके थ्रू छात्र अच्छे से सीखता है, उस टॉपिक को ढंग से सीख जाता है और उसमें वो कभी भूलता नहीं है। तो ये सारे आपके शिक्षण की प्रकृति के बारे में था। तो आप दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. इसी तरह से हम आपके लिए रोज़ नई नई वीडियोज लाते रहेंगे। और ये आपका हमने फर्स्ट पेपर और फोर्थ पेपर शुरू किया है, इसको हम धीरे धीरे करके कंप्लीट कर लेंगे और इसी तरह से आप देखते रहिए। Thank you so much. जय हिंद।